Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 10th का मैथ्स का Standard sample paper. तो इस sample paper में क्या है, इस sample paper में दो पार्ट्स हैं, part A and part B. दोनों के दोनों पार्ट्स में इंटरनल चॉइसेस हैं। इंटरनल चॉइसेस का मतलब जैसे कि और वाले ऑप्शंस होते हैं, या तो ये या तो ये क्वेश्चन करो या फिर ये क्वेश्चन करो, इस तरह से। तो पार्ट ए में क्या है, पार्ट ए में सबसे पहले जो 16 क्वेश्चंस हैं वो वन वन मार्क्स के हैं, जो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और इन 16 क्वेश्चंस में से 5 क्वेश्चन के अंदर आपको इंटरनल चॉइसेस दी जाएगी। किस तरह से होती है इंटरनल चॉइसेस मैं आपको दिखा देती हूँ। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन में ही आपको इंटरनल चॉइस दी हुई है, या तो आपको ये क्वेश्चन करना है या आपको ये क्वेश्चन करना है, राइट। तो हम इस वीडियो में हम करने वाले हैं वन टू सिक्सटीन क्वेश्चन, जो हर एक वन वन मार्क्स का है। तो चलिए शुरू करते हैं विद फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि if x y equals to one eighty है और एच सी एफ जो दे रखा है एक्स वाई का वो थ्री है, then find the L C M of x y. इसका क्या मतलब है, मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख लिया है। सबसे पहले एक्स वाई का मतलब होता है वो किसी दो नंबर्स के बारे में बात कर रहे हैं। कौन से दो नंबर हैं हमें नहीं पता, लेकिन उन दो नंबर्स का जो प्रोडक्ट है ना वो 180 है और उन्हीं दो नंबर्स का जो एच सी एफ है वो थ्री है। हमें उन्हीं दो नंबर्स का क्या निकालना है, एल सी एम निकालना है। हमें एक रिलेशन जरूर पता होता है एच सी एफ और एल सी एम में। क्या होता है वो रिलेशन कि H C F multiply L C M is equal to product of two numbers. तो हमें ये रिलेशन जरूर पता है कि एच सी एफ को मल्टीप्लाई कर दो, एल सी एम को मल्टीप्लाई कर दो, वो होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स के इक्वल। एच सी एफ हमें कितना गिवन है, थ्री गिवन है। एल सी एम हमें फाइंड करना है और दो नंबर कौन से हैं, एक्स इंटू वाई, यही दो नंबर हैं, प्रोडक्ट है। Three into L C M is equal to x multiply y कितना आपको गिवन है, वन एटी गिवन है। अब थ्री यहाँ मल्टीप्लाई का यहाँ के क्या हो जाएगा, डिवाइड का। तो एलसीएम कितना आ गया उन दो नंबर्स का, सिक्सटी। अभी तक हमें वो दो, दो नंबर्स नहीं पता, लेकिन स्टिल हमने फिर भी क्या निकाल लिया, हमने एलसीएम भी निकाल लिया। क्यों? क्योंकि हमें एचसीएफ पता था, हमें प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स पता था और हमने एलसीएम निकाल लिया। This is very important relation. और एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगी मैं, अगर यहाँ पर तीन नंबर होते हैं तो तीन नंबर के लिए ये फॉर्मूला एप्लीकेबल नहीं होता। आप नहीं लिख सकते H C F multiply L C M is equal to product of three numbers, ऐसा नहीं होता, ये सिर्फ टू नंबर्स के लिए एप्लीकेबल होता है। तो चलिए करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट है और part. The decimal representation of this will terminate after how many decimal places, यानी कि इसकी जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है कितने डिजिट्स के बाद टर्मिनेट हो जाएगी। टर्मिनेट का मतलब है ख़त्म हो जाएगी। पहले एग्जांपल लेकर मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने लिखा हुआ है टू थ्री four five six divide by thousand लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ टू थ्री तीन जीरोस हैं तो तीन डिजिट छोड़ के एक डेसिमल लगा दिया फोर फाइव सिक्स। तो यानी कि यहाँ पर आप देख सकते होगे कि वन टू थ्री तीन डिजिट्स के बाद ये क्या हो जाएगी, रिप्रेजेंटेशन टर्मिनेट हो जाएगी। टर्मिनेट मतलब कि ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर डिवाइड में आपकी जितनी भी जीरोज आती हैं आप उतने क्या लगा देते हो, पॉइंट लगा देते हो, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले तो अगर नॉर्मल लैंग्वेज में बात की जाए, अगर आपसे ये पूछी जाएगी पूरी की पूरी टर्म, आप क्या करोगे, पूरा इसको सॉल्व करोगे, फाइव को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे, फिर मल्टीप्लाई टू करोगे, जो चीज़ आएगी उसको पूरे को इससे डिवाइड करोगे। डिवाइड करने के बाद जहां आपका पॉइंट आएगा आप फिर बताओगे कि यहाँ इतनी डिजिट्स के बाद ही टर्मिनेट हो जाएगी। लेकिन ये तो बहुत लॉन्ग मेथड हो गया, ठीक है। हमें यहाँ पर देखने से ही पता चल रहा है कि क्या मैं ये वाला मेथड अप्लाई कर सकती हूँ। जी हाँ, बिल्कुल कर सकती हूँ कि जितनी ज़ीरोज़ नीचे हो जाएंगी, जितनी ज़ीरो नीचे होंगी उतनी ही मैं डिजिट्स को छोड़ के वहाँ पे डेसिमल लगा सकती हूँ, बिल्कुल लगा सकती हूँ। तो अब यहाँ पर देखो टू इंटू फाइव है, टेन तो बन रहा है, राइट, लेकिन यहाँ फाइव की पावर फोर है। अगर यहाँ पे टू की पावर फोर हो जाए तो दोनों को क्या कर सकती हूँ मैं, मल्टीप्लाई कर सकती हूँ, क्योंकि आपने छोटे क्लासेस में पढ़ा हुआ है कि दोनों के दोनों बेसिस कब हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं अगर उन दोनों की पावर सेम है, राइट। तो मैं अब यहाँ क्या करने वाली हूँ, मैं यहाँ लिखूंगी one four five eight seven divide by two की पावर वन इंटू फाइव की पावर फोर, इसको मल्टीप्लाई कर दूंगी टू की पावर थ्री से और टू की पावर थ्री से ही डिवाइड कर दूंगी। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको कैंसिल कर देती हूँ तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये और ये दोनों मिलकर क्या बना देंगे, टू की पावर फोर बना देंगे। तो मैं अब यहाँ लिखूंगी टू की पावर थ्री क्या होता है, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ये क्या हो जाएगा टू की power one plus three four into five की power four, one four five eight seven into eight divide by, अब मैं इसको लिख सकती हूँ टू इंटू फाइव की पावर फोर लिख सकते हैं बिल्कुल। आगे अब एट को मैं इसको पूरे से मल्टीप्लाई कर रही हूँ, तो एट को इस पूरे से मल्टीप्लाई करने पे आ गया one one six six nine six divide by, ये हो गया टू मल्टीप्लाई फाइव कितना हो गया टेन, टेन की पावर हो गई फोर, तो one one six six nine six divide by one two three four आ गया। तो मैं क्या करूँगी, फोर डिजिट्स को छोड़कर क्या लगा दूंगी, यहाँ पर पॉइंट लगा दूंगी, डेसिमल लगा दूंगी। तो ये आ गया one two three four, four digits को छोड़ के यहाँ पे लगा दिया मैंने डेसिमल। तो आंसर क्या हुआ इसका कि कितनी डिजिट्स के बाद वो टर्मिनेट हो जाएगा, आफ्टर फोर।
आफ्टर फोर डेसिमल प्लेसेस। तो ये आ गया आपका आंसर। अब पेपर में आपको क्या करना है, इतना बड़ा सॉल्व करने की नीड नहीं है। अगर मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं तो आप क्या कर सकते हो, आप सिर्फ यहीं पर ही छोड़ सकते हो, ठीक है, यहीं तक रख के इतनी आगे कैलकुलेट करने की नीड नहीं है। तो मैंने आपको समझाया है कि ऐसे कर सकते हो। यहाँ पर ही आप छोड़कर आप देख सकते हो कि टेन की पावर आ जाएगी फोर। टेन की पावर फोर का मतलब क्या है कि पीछे से आप कितनी डिजिट छोड़ोगे, फोर डिजिट छोड़ोगे, तो आप वहीं पर ही अपना टाइम सेव करने के लिए सीधा आंसर लिख सकते हो आफ्टर फोर डेसिमल प्लेसेस। और अगर आप देखना चाहो तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों में से मैक्सिमम पावर किसकी है। अगर यहाँ पे टू की पावर सिक्स होता तो आपका आंसर आता आफ्टर सिक्स डेसिमल प्लेसेस। क्यों? अगर आपकी टू की पावर सिक्स होता तो आप फाइव को भी सिक्स बनाते ताकि आप टू मल्टीप्लाई फाइव को ऊपर पावर सिक्स लिख सको, राइट। तो इसीलिए जिसकी भी मैक्सिमम पावर होगी आप उतने लिख सकते हो आफ्टर दैट डेसिमल प्लेसेस। तो ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का और पार्ट। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, if the sum of the zeros of the quadratic polynomial is three then find the value of k. तो मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ इसको अलग से। क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, if the sum of the zeros of quadratic polynomial, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दी हुई है और बोला गया है सम ऑफ जीरोस दे रखा है आपको थ्री, आपको फाइंड करनी है वैल्यू ऑफ के। तो मतलब क्या है, इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो हम पॉलिनोमियल लिख लेंगे यहाँ पर three x square minus k x plus six. ये लिखने के बाद हम क्या करेंगे, हमें चाहिए क्या, sum of zeros. Sum of zeros क्या होता है, दो जीरोस हम लेट करते हैं, कौन सी, let the two zeros be alpha and beta. तो क्या होता है सम, इनका क्या होता है, सम होता है अल्फा प्लस बीटा। तो हमें सम ऑफ जीरोस किसके इक्वल दिया होता है, हमें दिया होता है माइनस बी बाय ए के इक्वल। अब ये क्या है, माइनस बी बाय ए क्या है, अगर मैं इस इक्वेशन को इससे कंपेयर करूं, a x square plus b x plus c से कंपेयर करती हूँ तो मेरे पास ए की वैल्यू क्या आती है थ्री, बी की वैल्यू क्या आती है माइनस के, सी की वैल्यू क्या आती है सिक्स, राइट। बस यही वैल्यूज हमने यहाँ पे पुट कर देनी है। Alpha plus beta sum of zeros कितना दिया हुआ आपको थ्री, तो यहाँ लिख देंगे थ्री माइनस बी की वैल्यू क्या है आपके पास माइनस के, माइनस के डिवाइड बाय ए की वैल्यू क्या है आपके पास थ्री। क्या कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस के हो जाएगा। तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, nine. So this is your answer. अगर, अगर अभी तक आप लोगों को सम ऑफ जीरोस क्या होता है, अल्फा बीटा, सेकेंड चैप्टर में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो मैं सेकेंड चैप्टर की कंप्लीट प्लेलिस्ट की भी, अ, जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से जाके सेकेंड चैप्टर में पूरा का पूरा आप क्लियर कर सकते हो अपने डाउट्स। सेम अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो आप लोगों का है थर्ड चैप्टर से, और अगर आप लोगों को थर्ड चैप्टर में भी कोई प्रॉब्लम है मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी कंप्लीट चैप्टर की प्लेलिस्ट का। तो चलिए पढ़ते हैं question number third. For what value of k, किस, अ, के की वैल्यू आपको निकालनी है और आपको लीनियर इक्वेशंस दी हुई हैं, एक ये और एक ये, और बोला गया है इसके पास कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। तो जब कभी भी कोई भी सॉल्यूशन नहीं होता तो हम कौन सी कंडीशन होती है, नो सॉल्यूशन की कौन सी कंडीशन होती है, वो होती है आपके पास a one by a two equal to b one by b two is not equal to c one by c two. अब ये क्या है, a one b one c one a two b two c two, ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकेंड इक्वेशन है। तो फर्स्ट इक्वेशन में आपको a one b one c one मिलेगा। ए वन है coefficient of x in first equation, b one है coefficient of y in first equation जो यहाँ पर वन है, सी वन है constant in first equation. Next चलते हैं, ए टू है co-, coefficient of x in second equation, b two है coefficient of y in second equation, c2 है constant in second equation, right. अब नो सॉल्यूशन है, नो सॉल्यूशन के लिए आपको क्या कंडीशन गिवन है कि ए वन अपॉन में a two equal b one upon में b two is not equal to c one upon में सी टू। अब हम इसमें वैल्यूज पुट कर देंगे सारी की सारी। ये है three by six equal to one by k is not equal to three by eight. जब इज नॉट इक्वल टू है तो हम ये वाले पार्ट तो सॉल्व ही नहीं करेंगे, क्या बच गया आपके पास, सिर्फ ये वाला पार्ट, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा three k is equal to six, k is equal to six by three, cancel करके आ गया आपके पास टू। तो के की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, टू। तो दिस इज योर आंसर। तो हम कर चुके हैं फर्स्ट के दोनों part, second question and question number third. चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। क्या कहता है question number fourth, if three chairs and one table cost rupees fifteen hundred and six chairs and one table cost rupees twenty four hundred, form linear equations to represent this situation. आपको ये सिचुएशन आपको लीनियर इक्वेशन से रिप्रेजेंट करनी है। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, जब कभी भी आपके पास एक सिचुएशन दी होती है कि इस टाइप इतनी चेयर्स हैं, इतने टेबल है, तो हम क्या करते हैं, हम कॉस्ट लेट करते हैं एक की। कैसे लेट करते हैं, let the Cost of one chair is equal to rupees X and let the cost of one table is equal to rupees Y. Now according to question, अगर एक चेयर की कॉस्ट x है तो तीन चेयर की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, थ्री एक्स। कैसे? मान लो आपने एक बुक खरीदी है हंड्रेड रुपीज़ में, आप तीन बुक्स कितने में खरीदोगे, थ्री हंड्रेड में खरीदोगे, राइट। तो अगर एक चेयर की कॉस्ट x है तो तीन चेयर की कितनी हो जाएगी, थ्री एक्स। सिमिलरली अगर एक टेबल की कॉस्ट y है, यहाँ तो एक ही टेबल है, तो दोनों को मिलाकर कितने पैसे दिए उन्होंने, फिफ्टीन हंड्रेड। तीन चेयर एक टेबल के मिला के उन्होंने दिए फिफ्टीन हंड्रेड। सिमिलरली सिक्स चेयर और एक टेबल के मिला के उन्होंने कितने पैसे दिए, ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो ये आपने इक्वेशंस बना ली। अब इन इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए आपके पास डिफरेंट मेथड्स होते हैं। कौन से? एलिमिनेशन, सब्स्टिट्यूशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। अब इन सभी मेथड्स के लिए आप लोगों को चैप्टर थर्ड की प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा, कैसे सॉल्व करते हैं इन क्वेश्चंस को। बट इस क्वेश्चन में इन्होंने बोला था कि इस सिचुएशन को सिर्फ आपने रिप्रेजेंट करना है, तो हमने यहाँ पर हमारा आंसर आ चुका है, राइट। चलिए करते हैं next question. Which term of AP is zero? इस एपी की कौन सी टर्म आपकी ज़ीरो होगी? तो ये चैप्टर है आप लोगों का फिफ्थ। अगर फिफ्थ की भी आप लोगों में कोई प्रॉब्लम है, fifth chapter that is arithmetic progression, तो मैं उसकी भी प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाकर अपना फिफ्थ चैप्टर की सारी प्रॉब्लम्स क्लियर कर सकते हो। तो कौन सी टर्म, यानी कि नंबर ऑफ टर्म आपको एन फाइंड करना है इस एपी की। इस एपी में से मेरे को क्या-क्या चीज़ें मिल सकती हैं? सबसे पहले फर्स्ट टर्म मिल सकती है जिसको मैं ए लिखती हूँ, और डी मिल सकता है। डी क्या होता है? डिफरेंस, यानी कि जिसमें से A two minus A one करते हैं। सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म माइनस करते हैं तो मेरे पास डी भी आ गया। इज ज़ीरो, कौन सी टर्म इस एपी की ज़ीरो है? अगर मैं मान लेती हूँ कोई भी एनथ टर्म इसकी ज़ीरो है, एनथ टर्म का मतलब है मुझे नहीं पता कौन सी टर्म है, लेकिन मेरे को पता करना है कौन सी पोजीशन पर ये ज़ीरो आएगा। मतलब क्या, जैसे कि ये ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी वन, फिर पीछे जाता रहेगा और कम होता जाएगा, अगला क्या आएगा एटीन, तीन तीन से कम हो रहे हैं ना, एटीन, फिफ्टीन, ट्वेल्व, राइट। तो ऐसे पीछे जाते जाते कौन सी नंबर ऑफ टर्म पे ज़ीरो आएगा। मैंने मान लिया कि किसी एक पोजीशन पर ज़ीरो आएगा। अब ए एन का फॉर्मूला तो मुझे पता है क्या होता है, A plus N minus one into D. अब ए एन क्या है, मैंने लेट कर लिया कि इसी किस किसी एन पोजीशन पर ज़ीरो पड़ा हुआ है, तो ये किसी एन पोजीशन पर ज़ीरो पड़ा हुआ है। ए क्या होती है, first term, that is twenty seven. N आपको फाइंड करना है कि कौन सी पोजीशन पे पड़ा है ये ज़ीरो, तो एन आपको फाइंड करना है। डी, डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस जो हमने निकाल लिया, दैट इज माइनस थ्री। अब यहाँ ट्वेंटी सेवन प्लस का इधर आके हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन।
अब यहाँ बच्चे ना बहुत मिस्टेक करते हैं, उनको लगता है यहाँ माइनस का थ्री इधर आके प्लस का हो जाएगा। बच्चों यहाँ पर ये मल्टीप्लाई में है, मल्टीप्लाई में माइनस थ्री है तो यहाँ के डिवाइड में माइनस थ्री हो जाएगा। माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री को से कैंसिल किया nine is equal to n minus one, minus इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का, तो टेंथ नंबर पे जाकर ये क्या हो जाएगी, आंसर आ जाएगा जीरो। तो हमने कर लिया question number fourth, question number fifth. Question number fifth का एक और पार्ट भी पड़ा है, वो करते हैं सबसे पहले। तो लिखा हुआ है और पार्ट में इन एन एपी, एक एपी के अंदर आपको डी दे रखा है, आपको एन दे रखा है और आपको ए एन दे रखा है और आपको ए फाइंड करना है। डी होता है कॉमन डिफरेंस, ये होती है नंबर ऑफ टर्म्स, ये होती है किसी एक पोजीशन पर आपका फोर पड़ा हुआ है और आपको क्या बताना है, ए बताना है, यानी कि फर्स्ट टर्म बतानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए एन का हमें फॉर्मूला पता है तो ए एन का फॉर्मूला लगा देंगे। क्या होता है ए एन का formula, a plus n minus one into d. I hope अभी तक आप लोगों ने प्लेलिस्ट चेक कर ली होगी तो आपको इस प्रॉब-, इस फॉर्मूला में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ए एन की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, फोर, ए फाइंड करना है, एन की वैल्यू दे रखी है सेवन, डी आपको दे रखा है माइनस फोर, राइट। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम सबसे पहले, ये आ गया फोर, अब सेवन माइनस वन ये हो गया सिक्स माइनस फोर, तो six multiply minus four is minus twenty four, ये माइनस है इधर आके क्या हो जाएगा प्लस, तो ये हो गया ट्वेंटी एट आ गया आपके पास फर्स्ट टर्म ऑफ एपी। तो ये था फिफ्थ का और पार्ट। चलिए करते हैं question number six, for what value of k, किस वैल्यू के के लिए इस इक्वेशन के इक्वल रूट्स हैं। तो ये क्वेश्चन है आप लोगों का फोर्थ चैप्टर में से। अगर फोर्थ चैप्टर में भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो मैं उसका लिंक भी, उसकी पूरी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए इक्वल रूट्स क्या होते हैं। सबसे पहले एक होता है डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट होता है b square minus four a c, ये डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला होता है। क्या होता है बी ए सी, वो हम सारी की सारी चीज़ें यहाँ से निकालते हैं। ए होता है coefficient of x square, b होता है कॉफिशिएंट ऑफ एक्स, सी होता है कांस्टेंट, राइट। तो ये ए बी सी की वैल्यू हम पहले निकालते हैं और डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं। अगर जो आपका डी है वो ग्रेटर देन जीरो आ जाता है तो रूट्स आपके रियल होते हैं, ठीक है। अगर डी आपका इक्वल टू जीरो आ जाता है तो रूट्स आपके इक्वल होते हैं। अगर डी आपका लेस देन जीरो आ जाता है तो रूट्स आपके इमेजिनरी होते हैं। तो यहाँ पर तीनों में से कौन सी कंडीशन लगेगी, उन्होंने बोला इक्वल रूट्स हो, इक्वल के लिए कौन सी कंडीशन लगेगी, d इक्वल्स टू जीरो लगाएंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, d is equal to b square minus four a c है, ठीक है। डी है हमारे पास zero for equal roots, b, b की वैल्यू क्या है आपके पास, सिक्स के का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस फोर इंटू ए कितना है, नाइन है, सी कितना है, फोर है। बस इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स के स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा four multiply nine thirty six, thirty six multiply four that is one forty four. अब ये माइनस का इधर आके प्लस का, अब थर्टी सिक्स यहाँ पे मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड का, इसको हम सॉल्व करते हैं। ये किस पे कैंसिल हो रहा है, ये कैंसिल हो रहा है ट्वेल्व पे और देन अगेन फोर पे, तो ये आ जाएगा four is equal to K square. अब यहाँ पर एक चीज़ आती है, हम कई बार जो टीचर्स होती हैं ना, जैसे ही K square is equal to four आता है, आप K equals to plus minus two लिख देते हैं, है ना। तो अब काफ़ी बच्चों को ना प्रॉब्लम आती है कि जब हम रूट हटाएंगे तो टू आएगा ना, तो प्लस माइनस का टू का क्या मतलब? प्लस माइनस टू का मतलब ये है कि देखिए, अगर माइनस टू का आप स्क्वायर करोगे तो भी फोर आएगा, प्लस टू का स्क्वायर करोगे तो भी फोर आएगा। यानी कि अगर आप फोर का रूट लोगे तो आपका प्लस टू भी आ सकता है, फोर का रूट लोगे तो माइनस टू का भी तो स्क्वायर हो सकता है ना। तो इसीलिए इसकी दोनों पॉसिबिलिटी होती है, तभी लिखते हैं प्लस टू या माइनस टू। सो ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर सिक्स। सो हमने फिफ्थ का और पार्ट कर लिया, सिक्स्थ कर लिया। अब चलिए करते हैं सेवन। सेवन्थ के दो पार्ट्स हैं, एक में आपको रूट्स निकालने हैं इस इक्वेशन के और दूसरे में आपको बतानी है ए की वैल्यू अगर इसके कोई भी नो रियल रूट्स हैं। इसके चलिए बाद में बात करते हैं, सबसे पहले इसके रूट्स निकालते हैं, ठीक है। तो find the roots of the equation, इस इक्वेशन के रूट्स निकालने हैं आपको। सबसे पहले मैं इक्वेशन लिख देती हूँ यहाँ पर। तो रूट्स निकालने के लिए हमारे पास दो मेथड हैं, वैसे तो बहुत सारे मेथड हैं, लेकिन अभी तक आप लोगों ने टेंथ में तीन पढ़े हैं फोर्थ चैप्टर में। पहला number one factorization, number two completing the square method, number three ये डिस्क्रिमिनेंट वाला मेथड, रियल रूट्स वाला मेथड, राइट। तो तीनों ही मेथड आप लोगों को फोर्थ चैप्टर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे आपको। तो इस वीडियो के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पे वेरी इजी और शॉर्ट मेथड में करवाने वाली हूँ, दैट इज फैक्टराइजेशन, जो आप छोटे होते से करते आ रहे हैं। कैसे करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ क्या लिखा हुआ है, टेन, यानी कि कोई ऐसे दो नंबर उठाओ जिनको हम मल्टीप्लाई करें, जिनका हम प्रोडक्ट करें तो वो टेन आए, और उन्हीं दो नंबर्स का प्लस माइनस करें या सम करें तो कितना आए, सेवन आए। तो हम क्या करते हैं, हम इस नंबर के फैक्टर्स बनाते हैं, जैसे कि टू पे गया फाइव आ गया, फाइव पे गया वन आ गया। अब इन दो नंबर्स को कुछ इस तरह से प्लस करो या माइनस करो कि सेवन आ जाए। साफ पता चल रहा है टू प्लस फाइव क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो टू और फाइव हो गए इसके रूट्स। कैसे करेंगे, लिखेंगे कैसे इसको, एक्स स्क्वायर को as it is, seven x को हम स्प्लिट कर देंगे किसमें, two x and five x में, और टेन को हम एज इट इज रखेंगे, राइट। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन ले लो, यहाँ पे बच जाएगा एक्स, यहाँ बच जाएगा टू, प्लस अब इन दोनों में से क्या चीज़ कॉमन आ रही है, फाइव कॉमन आ रहा है, यहाँ क्या बच जाएगा एक्स, यहाँ बच जाएगा टू। तो देखिए x plus two, x plus two दोनों में से कॉमन क्या बच गया, x plus five, x plus five. तो हम x प्लस टू को ज़ीरो के इक्वल पुट करेंगे और x प्लस फाइव को भी ज़ीरो के इक्वल पुट करेंगे। यहाँ से x आ जाएगा आपके पास माइनस टू, यहाँ से x आ जाएगा आपके पास माइनस फाइव। तो ये है इसके दो रूट्स। आपको कैसे पता चलेगा कि आपने जो आंसर निकाला है वो ठीक निकाला है? आप रफ में वेरीफाई करोगे। वेरीफाई कैसे करते हैं? ये इक्वेशन लिखी x square plus seven x plus ten is equal to zero. X की जगह पर माइनस टू पुट करके चेक करो कि आपका आंसर ज़ीरो आता है, और x की जगह पे माइनस फाइव पुट करके भी देखो। मैं एक बार माइनस टू पुट करके आप लोगों को बता देती हूँ, माइनस फाइव आप लोग खुद चेक करना। माइनस टू का स्क्वायर प्लस सेवन, एक्स की जगह पे माइनस टू, माइनस टू का स्क्वायर फोर हो गया, ये हो गया माइनस फोर्टीन, ये हो गया plus ten, ten plus four fourteen minus fourteen आ गया ज़ीरो, राइट। ऐसे ही आप माइनस फाइव चेक कर सकते हो, आप अपने आंसर खुद चेक कर सकते हो कि आपने ठीक करा है या नहीं ठीक करा। तो नेक्स्ट है इसका और part, for what value of a quadratic equation, ये आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी हुई है, हैज नो रियल रूट्स, उसके रियल रूट्स नहीं है। तो मैंने अभी अभी आप लोगों को क्वेश्चन नंबर सिक्स में बताया था कि तीन इक्वेशन होती हैं, कौन सी, अगर d अगर आपका ग्रेटर देन ज़ीरो आता है तो वो रियल रूट्स होते हैं, d अगर इक्वल टू ज़ीरो आता है तो वो आपके इक्वल रूट्स होते हैं, अगर d लेस देन ज़ीरो आता है तो वो आपके इमेजिनरी होते हैं। इमेजिनरी मतलब रियल नहीं है, तो यानी कि हम ये वाली कंडीशन अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, वैल्यूज लिखेंगे। किसकी, ए की। ए क्या है आपके पास, थर्टी ए, बी क्या है आपके पास, माइनस सिक्स, सी क्या है आपके पास, वन, ठीक है। ए होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, बी होता है एक्स का कोफिशिएंट, सी होता है कांस्टेंट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, d का formula d equals to b square minus four a c, right. तो यहाँ पर जो d है वो क्या है, b square that is minus six का स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए कितना है आपके पास, थर्टी ए, सी कितना है, वन है, और माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना हो गया, थर्टी सिक्स माइनस ये हो गया आपके पास वन ट्वेंटी ए। अब आपको d क्या दिया हुआ है, d जो है वो लेस देन क्या है, d is less than zero है, राइट। तो यानी कि d की वैल्यू क्या है आपके पास, ये है, ये क्या होनी चाहिए, लेस देन ज़ीरो होना चाहिए।
तो ये आ गया आपके पास minus one twenty A less than, ये हो जाएगा यहाँ पे आके minus thirty six, right. Next step क्या है, माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ एक चीज़ आप लोगों की नोट करने वाली है, नोट दिस पॉइंट, जब कभी भी माइनस से माइनस कैंसिल होता है तो ये जो साइन होता है ये चेंज हो जाता है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, one twenty A is greater than thirty six हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा इसका, one twenty A as it is multiply है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा, इसको सीधा कैंसिल करेंगे, ये जा रहा है आप लोगों का, अगर मैं इसको कैंसिल करती हूँ ट्वेल्व पे तो ट्वेल्व थ्री ज़ा एंड वन पे ये हो जाएगा ये चीज़। तो इसको हम लिख सकते हैं A is greater than three by ten. तो ये आपका आ जाएगा आंसर कि जो ए है उसकी वैल्यू ग्रेटर होनी चाहिए थ्री बाई टेन से। अब यहाँ आप लोगों का क्वेश्चन ये राइज हो रहा होगा कि मैम जब इसको इससे कैंसिल करते हैं तो यहाँ पर ये साइन क्यों चेंज करा, पहले तो ऐसे साइन था अब ऐसे साइन है, ऐसा क्यों चेंज किया। तो ध्यान से देखिए इस चीज़ को। यहाँ मैं बात करती हूँ आप लोगों की, एक नंबर लाइन में पहले बता देती हूँ। ये है आपका ज़ीरो, ये है माइनस वन, ये है minus two and so on, ये है प्लस वन, ये है प्लस टू। हमें पता है कि नंबर हमेशा ऐसे बढ़ते हैं, यानी कि ये छोटा है, ये उससे बड़ा है, ये उससे बड़ा है, ये उससे बड़ा है, ये उससे बड़ा है, ये होता है हमारे पास। तो अब देखिए वन जो है वो छोटा है टू से, है ना। जब मैं इसके आगे माइनस का साइन लगा दूंगी तो माइनस वन जो है वो बड़ा हो जाएगा माइनस टू से। तो यानी कि जब माइनस का साइन लगा दिया तो मेरे को साइन क्या करने पड़ गए, चेंज करने पड़ गए। अब दोबारा से मैं कैंसिल कर दूंगी तो वन जो है वो क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा टू से। तो इसीलिए जब कभी भी हम माइनस लगाते हैं या हटाते हैं तो ये ग्रेटर वाले जो साइन होते हैं बिल्कुल चेंज हो जाते हैं। तो हमने कर लिया सेवेंथ के दोनों पार्ट्स कर लिए। चलिए करते हैं question number eighth. If PQ equals to 28 centimeter, then find the perimeter of triangle PLM. अगर PQ आपको 28 सेंटीमीटर दिया हुआ है, यहाँ से लेकर यहाँ तक 28 सेंटीमीटर है, आपको पैरामीटर बताना है PLM का, इस ट्रायंगल का पैरामीटर बताना है। तो ट्रायंगल का पैरामीटर क्या होता है, पैरामीटर का मतलब क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड्स होता है, ठीक है। यानी कि हमें क्या चाहिए, PL plus LM plus PM, ये चाहिए हमें, ठीक है। बट इस फिगर को पहले देखने से हम पहले ये देख लेते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं, क्या-क्या चीज़ें हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। हमें सबसे पहले दिखाई दे रहा है कि P एक एक्सटर्नल पॉइंट है, वहाँ से PQ और PT are tangent to a circle.
दैट मीन्स वो क्या होंगे, इक्वल इन लेंथ होंगे, ठीक है। तो ये कौन सी थ्योरम कहती है आपकी, length of tangents drawn from external point to a circle are equal, right. अब और अगर ध्यान से इस फिगर को हम ऑब्जर्व करते हैं तो आपको ये भी दिखाई दे रहा होगा कि एल भी एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहां से क्यू और एन जो है वो क्या बन रहे हैं, टेंजेंट बन रहे हैं इस सर्कल पे, राइट। तो यानी कि यहाँ से हमें पता चला एल क्यू इक्वल टू है एल एन के, एल क्यू इक्वल हो गया एल एन के। सिमिलरली पी को अगर मैं पॉइंट मान, सॉरी एम को अगर मैं पॉइंट मानती हूँ तो यहाँ से भी एक टेंजेंट ड्रॉ हो रहा है एम टी और एम एन भी ड्रॉ हो रहा है, तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ M T equals to M N, और तीनों का रीजन क्या लिखेंगे यहाँ पर, length of tangents drawn from external point to a circle are equal, कि एक एक्सटर्नल पॉइंट पे अगर एक सर्कल है, यहाँ से अगर एक एक्सटर्नल पॉइंट से मैं इसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करती हूँ तो ये जो टेंजेंट होंगे इनकी लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी। अगर ये P है, ये Q है और ये R है तो PQ इक्वल होगा PR के। ये आपकी कहती है थ्योरम, कौन सी थ्योरम है ये आपकी 10.2 थ्योरम है, राइट। चलिए आगे चलते हैं। अब हमें क्या चाहिए, अभी हम चाहिए पैरामीटर। हमने ये ये चीज़ें तो हमने इस फिगर को ऑब्जर्व कर ली, अब हमें चाहिए perimeter of triangle P L M. Perimeter का मतलब क्या है, एक तो P L plus L M plus P M, ये चाहिए हमें। तो अब इसको क्या लिख सकते हैं, पी एल को पी एल, क्या मैं एल एम को L N plus N M लिख सकती हूँ? जी हाँ, लिख देते हैं इसको L N plus M N plus P M as it is, ठीक है। आगे चलते हैं, पी एल प्लस, अब एल एन किसके इक्वल है, एल एन इक्वल है एल क्यू के, ये हो गया आपका L Q plus M N किसके इक्वल है, एम टी के, तो ये हो गया M T plus P M as it is, ठीक है। अब P L plus L Q, P L plus L Q, क्या आपको पी क्यू दिखाई दे रहा है? P L plus L Q equals to क्या है, P Q. Similarly M T plus P M, M T plus P M P T के इक्वल है, तो इसको लिखकर लिख सकते हैं प्लस पी टी। और पी क्यू क्या दे रखा है हमें, पी क्यू दे रखा है 28 सेंटीमीटर प्लस पी टी किसके इक्वल है, पी क्यू के इक्वल है, और पी क्यू कितना था आपका, 28 था, दोनों इक्वल थे तो ये 28 है तो ये भी 28 हो जाएगा। 28 प्लस 28 ये कितना आ गया आपके पास, 56 centimetre. This is your answer. तो ये था क्वेश्चन नंबर 8। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ के दो पार्ट्स हैं, पहला पार्ट या और पार्ट, यानी कि आपको पेपर में या तो ये करना है या ये करना है, लेकिन हम सॉल्व दोनों करेंगे। If two tangents are inclined at 60 degree are drawn at a circle of radius 3 centimeter, then find the length of each tangent. यानी कि एक सर्कल है, बाहर से कोई दो टेंजेंट ड्रॉ हुए हैं, एक मान लेते हैं ये टेंजेंट ड्रॉ हो गया, एक टेंजेंट ये ड्रॉ हो गया। ये दोनों के दोनों टेंजेंट जो है ना आपस में 60 डिग्री का एंगल बनाते हैं, ये 60 डिग्री का एंगल हो गया। और इस सर्कल का जो रेडियस है ना वो 3 सेंटीमीटर है, तो अगर इसका ये सेंटर होगा, ये रेडियस है, ये हो गया 3 सेंटीमीटर। और आपको पता है कि इसकी जो थ्योरम है, और टेंथ चैप्टर की जो थ्योरम है, पहली थ्योरम क्या कहती है कि जो रेडियस और टेंजेंट होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, राइट। ये चीज़ आ गई। आपको फाइंड करनी है लेंथ ऑफ ईच टेंजेंट, तो मैं इसको नाम दे देती हूँ पहले पी क्यू, ये है आर और इसका नाम दे दिया हमने ओ। मेरे को फाइंड करनी है लेंथ ऑफ पी क्यू। अगर मैंने एक भी लेंथ फाइंड कर ली, चाहे पी क्यू कर लूँ चाहे पी आर कर लूँ, बात एक ही है क्योंकि दोनों की लेंथ की जो होती है टेंजेंट की वो सेम होती है। तो मैं क्या करने वाली हूँ, मैं इसको इस तरीके से ज्वाइन कर दूँगी, ठीक है। टोटल था सिक्सटी, ठीक है। अगर बीच में से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, मैं इसको थर्टी थर्टी लिख सकती हूँ। अब आप लोग क्वेश्चन पूछेंगे, भाई हमें कैसे पता कि बिल्कुल सेंटर में ही होगा, ये थर्टी थर्टी ही होगा। सबसे पहले ये तो है वन मार्क्स का क्वेश्चन, अगर ये टू मार्क्स का क्वेश्चन होता तो हम सबसे पहले प्रूव करते कि थर्टी थर्टी है। वाई कैसे करते? सबसे पहले हम ट्राइंगल लेते पी ओ क्यू और ट्राइंगल लेते पी ओ आर, इन दो ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करते। कैसे कॉन्ग्रुएंट प्रूव करते? सबसे पहली बात पी क्यू हो जाता पी आर के equal, length of tangent drawn to a circle. फिर पी ओ इक्वल हो जाता किसके, पी ओ के, दोनों में क्या है, कॉमन है। फिर क्या होता, O Q equals to O R हो जाता, क्यों, radii of a same circle. तो बाय एस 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 दोनों क्या हो जाते, कॉन्ग्रुएंट हो जाते। कॉन्ग्रुएंट होने के बाद मैं ये एंगल इस एंगल के इक्वल लिख सकती हूँ बाय C P C T. But इतना सारा काम मैंने नहीं किया, क्यों नहीं किया, क्योंकि ये वन मार्क्स का क्वेश्चन है। वन मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आपको ये कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने की नीड नहीं है। अगर सेम क्वेश्चन आपका टू मार्क्स में आता तो सबसे पहले आप ये तीनों क्राइटेरिया से, ये तीनों कंडीशन लगा के बाय एस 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 उसको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करते, फिर आप ये एंगल इस एंगल के इक्वल लिखते और फिर लिखते थर्टी थर्टी है, ठीक है। तो अब देखिए, अब मैं लिखने लगी हूँ इन ट्राइंगल पी ओ क्यू, आपके पास ये थर्टी डिग्री है, ठीक है, रेडियस आपके पास थ्री सेंटीमीटर, आपको चाहिए पी क्यू चाहिए और कुछ नहीं है आपके पास। तो याद करिए, जब कभी भी आपको एक ट्राइंगल के अंदर एक एंगल दिया हो और एक साइड दी हो तो आप वहाँ पे क्या अप्लाई करते हो, यस, वहाँ अप्लाई करते हो आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, राइट। तो अब देखिए, ये एंगल के सामने वाली जो होती है वो होती है आपके पास परपेंडिकुलर, है ना, और ये 90 के सामने वाला होता है आपके पास हाइपोटेन्यूज, और जो बच गया वो होता है आपका बेस, यानी कि ये बेस है और ये हो गया आपका परपेंडिकुलर, ठीक है। तो हमें परपेंडिकुलर दिया हुआ है, हमें बेस फाइंड करना है, तो हम कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अप्लाई करेंगे? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या होते हैं? पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले सोना चांदी तोले।
P for perpendicular, B for base, H for hypotenuse, S for sine, C for cos, T for tan. तो अब देखिए परपेंडिकुलर और बेस में कौन सा कॉम्बिनेशन बन रहा है? जी हाँ, बिल्कुल लास्ट वाला कॉम्बिनेशन बन रहा है, that is perpendicular by S is equal to tan. अब tan भी कौन सा लगेगा? 30 डिग्री लगाएंगे हम, tan 30 degree is equal to perpendicular by base, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होता है दैट इज ओ क्यू, और ये वाला बेस दैट इज पी क्यू। और tan 30 की वैल्यू, अगर अभी तक आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ये कैसे लर्न करते हैं, इनकी वैल्यूज कैसे लर्न करते हैं, उसकी ट्रिक वाली वीडियो अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक आई बटन पे डाल दूंगी, आप वहाँ पर जाके उसको देख सकते हैं। वहाँ पे एक छोटी सी ट्रिक है, आपको पूरा का पूरा टेबल लर्न हो जाएगा, tan की, साइन, कॉस, एवरीथिंग, सारी की सारी वैल्यू आप लर्न कर सकते हो। तो tan 30 की जो वैल्यू होती है वो होती है आपके पास one by root three O Q, O Q है आपके पास थ्री, पी क्यू आपको फाइंड करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई, यहाँ से आपके पास पी क्यू आ गया थ्री रूट थ्री सेंटीमीटर। अगर पी क्यू आ चुका है तो पी आर भी बिल्कुल यही होगा। Why length of tangents drawn from external point to a circle are equal in length, right. तो ये हो गया आपका आंसर। चलिए करते हैं इसका और पार्ट। और पार्ट क्या कह रहा है, पी क्यू एक टेंजेंट है सर्कल पर जिसका सेंटर है ओ, और वो जो टेंजेंट है वो पॉइंट पी पर है, ठीक है। और इफ ट्राइंगल ओ पी क्यू एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है, आपको फाइंड करना है ओ क्यू पी, आपको ये आपको फाइंड करना है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पी क्यू एक टेंजेंट है, तो ये रहा एक सर्कल और इस सर्कल पे एक टेंजेंट है, कौन से पॉइंट पे, एट पॉइंट पी, यानी कि ये आपका पी पॉइंट रहेगा, ये आपका क्यू पॉइंट रहेगा, सेंटर है इसका ओ, ठीक है। तो O P Q, O P Q, ये इस तरीके से उन्होंने बोला एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। आइसोसेलेस ट्राइंगल कैसे हो सकता है, देखिए अगर ये 90 डिग्री है, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये रेडियस जो होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, तो इसके सामने वाली साइड तो हो गई हाइपोटेन्यूज, तो जो हाइपोटेन्यूज होती है वो तो किसी के इक्वल नहीं होती, तो क्या बची, ये साइड ये साइड दोनों क्या होंगी, इक्वल होंगी, ठीक है। आपको फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है O Q P, O Q P, ये एंगल आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो अब देखिए इन ट्राइंगल ओ पी क्यू हमारे पास एंगल ओ पी क्यू तो 90 डिग्री है, ठीक है, और क्या गिवन है कि ये साइड इस साइड के इक्वल है, क्योंकि वो आइसोसेलेस ट्राइंगल है, आइसोसेलेस ट्राइंगल में दो साइड क्या होती हैं, इक्वल होती है। अगर दो साइड इक्वल है तो ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा। Why, angles opposite to equal sides are equal. तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे angle O P Q plus angle O Q P plus angle Q O P is equal to 180 degree. तीनों एंगल्स का सम 180, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा सकते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। अब ये ओ पी क्यू तो 90 दिया हुआ है आपको, आपको फाइंड करना है ओ क्यू पी।
और हम क्यू ओ पी को भी हम लिख सकते हैं ओ क्यू पी, यानी कि ये एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा। वाई रीजन लिख देंगे हम, angles opposite to equal sides of a triangle are equal. तो आगे angle opposite to equal, angles opposite to equal sides, तो ये 90 प्लस का यहाँ की क्या हो जाएगा 90 माइनस का, और ये हो जाएगा आपके पास 2 ऑफ एंगल ओ क्यू पी। 180 में से 90 माइनस किया 90 आ गया, 2 मल्टीप्लाई का इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो ये 90 डिवाइड बाई 2 ये हो जाएगा आपके पास 45 डिग्री। तो यही आपको एंगल फाइंड करना था। तो ये था आप लोगों को क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का और पार्ट। तो हम कर चुके हैं एट्थ और नाइन्थ के दोनों पार्ट्स। आ, आगे चलते हैं। अब है आपके पास क्वेश्चन नंबर टेंथ। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या कहता है, in the triangle A B C, एक ट्राइंगल है ए बी सी, मैं ड्रॉ कर लेती हूँ सबसे पहले। ये है ए बी सी, डी और ई जो है वो पॉइंट्स हैं ए बी पर, यानी कि ए बी पर पॉइंट है डी और ए सी पर पॉइंट है ई, ठीक है। सच दैट जो डी ई है वो पैरेलल है बी सी के, डी ई पैरेलल है बी सी के। ऑल्सो आपको क्या दे रखा है, ए ई की वैल्यू दे रखी है 2 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक है 2 सेंटीमीटर, और ए डी की वैल्यू दे रखी है आपको 3 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर है। बी डी आपको दे रखा है 4.5 और आपको सी ई फाइंड करना है, ठीक है। तो याद हो तो ये कौन से चैप्टर में से है, जी हाँ ये चैप्टर है 6, दैट इज ट्रायंगल्स। और वहाँ पर आप लोगों को क्या दिया होता है, आपको बताया होता है कि अगर एक ट्रायंगल है, इसके इस लाइन के एक लाइन यहाँ पे पैरेलल है, तो हम क्या लिख सकते हैं, ये इसका रेशो इसके साथ, इसका रेशो इसके साथ लिख सकते हैं। ये कौन सी थ्योरम थी, यस ये थ्योरम थी आप लोगों की basic proportionality theorem, that is BPT, और दूसरा नाम क्या होता है इसका, थेल्स थ्योरम। अगर अभी तक आप लोगों ने ये बीपीटी की, अ, जो प्रूफ है वो नहीं देखा तो आई सजेस्ट एक बार जरूर देखें, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। ऑल्सो अगर आप लोगों को six chapter that is triangles में प्रॉब्लम है तो वो मैंने पूरा चैप्टर करवाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरे चैप्टर की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, वहाँ आप क्लिक करोगे तो आपको पूरा का पूरा चैप्टर मिल जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम हो आप वहाँ पर जाकर क्लियर कर सकते हैं। यहाँ हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है डी ई पैरेलल है बी सी के। अगर ये पैरेलल है तो हम लगा सकते हैं बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। ये थ्योरम क्या कहती है कि जो ए डी होगा डिवाइड बाय डी बी होगा, इसका रेशो इक्वल होगा ए ई डिवाइड बाय ई सी के। बस अब हमने क्या करने, वैल्यूज पुट कर देनी है। ए डी की वैल्यू 3, डी बी की वैल्यू 4.5, ए ई की वैल्यू 2 और ई सी फाइंड करना है। क्रॉस मल्टीप्लाई इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हो जाएगा आपके पास nine, nine divide by three cancel करके आ जाएगा थ्री सेंटीमीटर आंसर। बस कुछ भी नहीं करना था, हमने क्या लगाई है, बीपीटी लगाई है इसके अंदर। तो ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर टेंथ। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ डन है। नेक्स्ट है आपके पास क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। आपको ये फिगर को ऑब्जर्व करना है ध्यान से और आपको बताना है कि जो सी है वो ए बी लाइन को कितने रेशो में डिवाइड करता है, ठीक है। तो देखिए ये रही ए बी लाइन और ये रहा पॉइंट सी, ठीक है। तो आप देख सकते होगे सी पॉइंट नीचे से ए टू सी कौन सी आर्क पे जा रहा है, एट्थ आर्क पे जा रहा है। और सी से लेकर बी ये कौन से आर्क तक जा रहा है, ये जा रहा है फाइव आर्क तक जा रहा है। तो ये होता है एट रेशो फाइव, यानी कि ए सी हो गया एट और सी बी हो गया फाइव, तो ये हो गया आपका एट रेशो फाइव। अब आप कहोगे ये चीज़ तो हमने पढ़ी नहीं है। जी हाँ, ये आप पढ़ चुके हो, ये आपने पढ़ी है कंस्ट्रक्शन चैप्टर इलेवेंथ में। उसमें हमने दो करे थे, दो टाइप के मेथड करे थे कि अगर मान लेते हैं एक लाइन है, ठीक है, इस लाइन को आपने मान लेते हैं टू रेशो थ्री में कट करना है, ठीक है। तो हम क्या करते थे, यहाँ पे एक एक्यूट एंगल बनाते थे, two plus three five, five arc लगाते थे, ठीक है। लास्ट वाली आर्क को इससे ज्वाइन कर देते थे, है ना, एंगल लेकर, और फिर इसका एंगल मेजर करके टू वाले को उससे में लगा देते थे। तो ये हो गया आपका टू रेशो थ्री। ये तो था आपका first method. Similarly second method क्या होता है, सेम वही एक लाइन लो, यहाँ पर आर्क लगाओ, पहले को टू रेशो थ्री में करना है तो यहाँ पे दो आर्क लगा दो। सिमिलरली यहाँ पर सेम एंगल बनाओ और यहाँ पर तीन आर्क लगा दो, ठीक है। फिर क्या करते थे, इस टू को और इस थ्री को क्या कर देते थे, ऐसे ज्वाइन कर देते थे। तो यहाँ पे भी आप देख सकते होगे क्या है ये, ये है ए वन ए टू, तो ये हो गया टू, ये हो गया B one B two B three, ये हो गया थ्री, तो ये हो गया टू रेशो थ्री में हो गया, राइट। तो अब देखिए अगर आप लोगों को लगता है कि फाइव रेशो एट भी हो सकता था, कई बार बच्चे मिस्टेक करते हैं, पहले देख लिया फाइव, लास्ट में देख लिया एट, तो फाइव रेशो एट। यहाँ पर देखिए आपको रेशो बताना है ए सी और सी बी का, तो ए सी बड़ा है तो आपको पता है फाइव, फाइव बड़ा कि एट, एट बड़ा है तो एट आएगा पहले, सी बी छोटा है तो फाइव छोटा तो फाइव आ जाएगा, तो एट रेशो फाइव। यहाँ आप अगर देखो तो टू छोटा है तो यहाँ छोटा यहाँ आया, थ्री बड़ा है तो थ्री यहाँ पे ज़्यादा वाला एरिया आ गया, राइट। तो इस तरीके से आप इसका रेशो फाइंड कर सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा एट रेशो फाइव। ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ क्या कहता है, sine A plus cos B है वन के इक्वल और आपको ए दे रखा है थर्टी डिग्री।
आपको बी फाइंड करना है और बी उन्होंने बताया है कि वो क्या है, एक्यूट एंगल है। तो ये कौन से चैप्टर से है? ये चैप्टर है आप लोगों का eight, that is introduction to trigonometric. तो अगर अभी तक आप लोगों को एट चैप्टर में भी प्रॉब्लम है तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां पर जाके पूरी कंप्लीट प्लेलिस्ट देख सकते हैं। फॉर दिस वीडियो आप लोगों को सॉल्व करना है तो सबसे पहले साइन ए, तो हम यहाँ वैल्यू पुट करेंगे, साइन ए की कितनी पुट करेंगे, thirty degree, cos B as it is, ये हो गया आपका वन। तो अब आप लोगों को साइन थर्टी की वैल्यू याद होनी चाहिए। आई होप अभी तक आप लोगों ने वो ट्रिक वाली वीडियो देख ली होगी जिसमें मैंने आपको बताया था टैन की, कॉस की, साइन की, सबकी आप वैल्यूज़ कैसे लर्न कर सकते हो, ठीक है। तो साइन थर्टी की वैल्यू आपने वहाँ से टेबल में से लर्न कर ली होगी, आई होप, वो होती है one by two. Cos B as it is, अब ये वन बाई टू प्लस का है, यहाँ के हो जाएगा माइनस का, one minus one by two, LCM ले लेते हैं टू, ये हो गया टू माइनस वन, ये हो गया अगेन वन बाई टू। तो अब है आपके पास cos B equals to one by two. अब कॉस में किसकी वैल्यू होती है, कौन से एंगल की वैल्यू होती है one by two? Yes, cos में होती है सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाई टू। अब यहाँ भी कॉस है, यहाँ पे भी कॉस है, ये हो गया बी, बी क्या है आपके पास सिक्सटी डिग्री आ गया है। तो दिस इज योर आंसर. अब आपको लग रहा होगा सबसे पहले तो मैंने इसकी वैल्यू कैसे लिख दी, फिर लग रहा होगा इसकी वैल्यू मैंने ये कैसे लिख दी। तो इनकी वैल्यूज़ के लिए आप लोगों को वो टेबल ज़रूर विजिट करना पड़ेगा। वहाँ पे मैंने आप लोगों को ट्रिक बताई हुई है कि कैसे आप डिफरेंट डिफरेंट ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ को लर्न कर सकते हो, राइट। तो चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, इफ एक्स ये है, वाई ये है, आपको फाइंड करनी है value of x plus y. तो हम क्या कर देंगे, x plus y is equal to x की वैल्यू क्या है two sine square theta plus y की वैल्यू क्या है two cos square theta plus one. अब दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, टू कॉमन आ रहा है, अंदर क्या बच जाएगा sine square theta plus cos square theta, यहाँ पे बच गया वन। टू इंटू, अब आप लोगों ने आइडेंटिटीज पढ़ी हुई है, तीन आइडेंटिटीज थी और उन आइडेंटिटीज को लर्न करने की भी ट्रिक की वीडियो बनाई हुई है, तो उसकी वीडियो भी मैं आई बटन पे डाल देती हूँ, trick to learn trigonometric identities. तो वो तीनों के तीनों आइडेंटिटीज कैसे लर्न कर सकते हो, बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है, तो वो ट्रिक आप वहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पर ये है आप लोगों की very first identity, that is cos square theta, sorry sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तो यहाँ लिखेंगे आप, तो इसकी जगह पे वन पुट कर देंगे, तो वन पुट कर दो, plus one, two multiply one two plus one that is three, ये आ गया आपका आंसर।
तो ये था आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो हमने कर लिया है ट्वेल्थ, थर्टीन। चलिए करते हैं question number fourteen. Question number fourteen क्या कहता है, in a circle of diameter forty two an arc subtends an angle sixty degree at the centre where आपको पाई लेनी है twenty two by seven, then what will be the length of the arc. तो सबसे पहले मैं एक सर्कल ड्रॉ करती हूँ। सर्कल में उन्होंने बोला है एक जो है आर्क है वो एंगल बनाती है सिक्सटी डिग्री। आर्क क्या होती है, अगर मैं ये दो पॉइंट्स लेती हूँ, इन दो पॉइंट्स को सर्कल के ऊपर से ज्वाइन कर दूँ, ये है पॉइंट ए, ये है पॉइंट बी, इनको सर्कल के ऊपर से ज्वाइन कर दूँ तो उसे हम बोलते हैं आर्क। ये सेंटर में एंगल सबटेंड करती है, सबटेंड मतलब कि बनाती है, कितना बनाती है, सिक्सटी डिग्री का बनाती है। ठीक है, आपको लेंथ ऑफ आर्क बतानी, लेंथ ऑफ आर्क मतलब क्या है, आपको बतानी है length of arc A B बतानी है। ठीक है, तो इसको मान लेते हैं ओ। अब इन्होंने दे रखा है डायामीटर फोर्टी टू है, अगर डायामीटर फोर्टी टू है तो रेडियस कितना हो जाएगा, उसका हाफ हो जाता है, forty two divide by two that is radius आ गया आपके पास ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। तो ओ ए कितना होगा, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब आपको लेंथ ऑफ आर्क निकालनी है। अब आप लोगों को फॉर्मूला याद होना चाहिए, कैसे, length of arc A B कितना होता है formula, theta upon three sixty into two pi r. ये फॉर्मूला आप लोगों को लर्न होना चाहिए, ये है लेंथ ऑफ आर्क का। ठीक है, तो अब यहाँ पर थीटा क्या होता है, theta is the angle subtended at the centre, वो कितना है आपके पास सिक्सटी, तो थीटा की जगह पे लिखेंगे हम थ्री सिक्स, हम लिखेंगे sixty divide by three sixty into two, pi की वैल्यू ऑलरेडी दे रखी है ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस हमने ऑलरेडी निकाली है दैट इज ट्वेंटी वन। जीरो से जीरो कैंसिल, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, सेवन को इससे कैंसिल किया थ्री आ गया, थ्री को इससे कैंसिल किया टू आ गया, टू को टू से कैंसिल कर दिया, क्या बच गया आपके पास सिर्फ twenty two centimetre. This is the length of arc, ये है आपकी ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कहता है, बारह सॉलिड स्फीयर्स हैं जिनकी सेम रेडियस है, ठीक है, और उन सबको मेल्ट किया गया है और एक सिलेंडर बनाया गया है, ठीक है, जिसका जो डायमीटर है वो टू सेंटीमीटर और हाइट जो है वो सिक्सटीन सेंटीमीटर है। यानी कि हमने ऐसे सॉलिड स्फीयर्स ले लिए बारह, ठीक है, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, इन सबको हमने मेल्ट किया और एक बनाया सिलेंडर, जिसकी सिलेंडर की जो हाइट थी वो थी सिक्सटीन सेंटीमीटर और डायमीटर था टू, डायमीटर ये होता है टू, तो रेडियस कितना हो जाएगा, इसका आधा होता है, तो रेडियस हो गया वन सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब आपको फाइंड करना है, find the diameter of each sphere, इन स्फीयर्स का डायमीटर बताना है आपको, ठीक है। अब देखिए इन सबको मेल्ट किया और एक सिलेंडर बनाया, यानी कि इसका वॉल्यूम इसके वॉल्यूम के इक्वल होगा, राइट। हमने ना कुछ ऐड किया ना कुछ सब्ट्रैक्ट किया, है ना। तो इन चार, इन बारह के बारह स्फीयर्स को हमने मेल्ट कर दिया और इसको ये शेप दे दी। तो हम लिखेंगे यहाँ पर volume of twelve spheres is equal to volume of cylinder, ठीक है। तो ट्वेल्व बाहर, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, याद करिए four by three pi r cube होता है, और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, ये होता है आपके पास पाई आर स्क्वायर एच। अगर अभी तक आप लोगों को फॉर्मूलाज लर्न नहीं है तो एक बार फॉर्मूलाज जरूर लर्न कर लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो नेक्स्ट अब हमने इसकी वैल्यूज पुट कर देनी है यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो जाएगा, इसको कैंसिल कर देते हैं पहले, थ्री को इससे कैंसिल किया, फोर, फोर फोर सा सिक्सटीन आ गया। पाई इधर भी है, पाई इधर भी है, पाई से पाई कैंसिल, आर क्यूब। कई बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे आर को आर से कैंसिल कर देंगे, बट द प्रॉब्लम इज यहाँ पर आर है रेडियस ऑफ स्फीयर का जो अलग है, यहाँ पर आर है रेडियस ऑफ सिलेंडर का जो अलग है, तो आप इसको कैंसिल नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आर हमने क्या पुट किया है, अगर डायमीटर टू है तो रेडियस कितना है वन, तो ये हो जाएगा वन का स्क्वायर इंटू हाइट कितनी है सिक्सटीन है, ठीक है। तो ये क्या हो गया सिक्सटीन सिक्सटीन कैंसिल, ये हो गया r cube equals to one. तो आर क्यूब ये भी क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, यानी कि वन को अगर हम क्यूब रूट लेते हैं तो भी क्या आता है वन। तो रेडियस हो गया वन सेंटीमीटर। उन्होंने पूछा क्या है, डायमीटर पूछा, तो डायमीटर क्या होता है, रेडियस का डबल, ये हो गया वन, तो ये आ गया आपके पास two multiply one, two centimetre is the diameter of the spheres. तो यही आपको फाइंड करना था। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो सिक्सटीन्थ के दो पार्ट्स हैं, यानी कि आपको क्वेश्चन में, पेपर में या तो ये करना होगा या ये करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले ये वाला part. Find the probability of getting a doublet in a throw of a pair of a dice. Dice को अगर हम थ्रो करते हैं पेयर को, यानी कि दो डाइस को हम थ्रो करते हैं, तो डबलेट फाइंड करने की प्रोबेबिलिटी बताओ। तो सबसे पहले तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, यहाँ लिखेंगे हम टोटल पॉसिबल आउटकम्स, यानी कि कितनी पॉसिबल आउटकम्स आ सकती हैं अगर हम दो डाइस को थ्रो करते हैं। तो याद हो आप लोगों को, तो हम कैसे करते हैं, हम लिखते हैं सबसे पहले, मान लेते हैं फर्स्ट डाई पे आएगा वन, दूसरी डाई पे भी आ जाता है वन, फिर मान लेते हैं फर्स्ट डाई पे आएगा वन और दूसरी डाई पे आ जाएगा टू, फिर मान लेते हैं फर्स्ट डाई पे आएगा वन, दूसरी डाई पे आएगा थ्री। इस तरीके से हम वन को फिक्स कर लेंगे और दूसरी डाई के नंबर चेंज करते रहेंगे अप टू सिक्स। हमें पता है ना डाई सिक्स की ही होती है, वही लूडो खेलने वाली, राइट। अब नेक्स्ट के लिए हमने वन फिक्स कर लिया था फर्स्ट वाली पे, अब फर्स्ट वाली पे टू फिक्स कर दो और फिर दूसरे के नंबर चेंज करते रहो।
Two, two three, two four, two five and two six. अब टू भी फिक्स कर लिया, अब किसका नंबर आएगा? थ्री फिक्स करने का। थ्री फिक्स करके दूसरे नंबर को हम चेंज करते रहेंगे। फिर हम किसको फिक्स कर लेंगे? ऐसे ही हम फोर को फिक्स कर लेंगे, फाइव को फिक्स कर लेंगे, सिक्स को फिक्स कर लेंगे और आगे सारे नंबर चेंज कर देंगे। तो इस तरीके से हमने सारी की सारी पॉसिबल आउटकम्स बना ली। पहले वन को फिक्स कर लिया, मतलब एक डाई पे एक नंबर फिक्स कर लिया, अगली डाई के नंबर चला दिए, ऐसे ही अगली डाई को फिक्स कर लिया, फिर नंबर चला दिए, इस तरीके से। तो अभी टोटल पॉसिबल आउटकम्स कितनी है? One two three four five six, one two three four five six, six multiply six, total हो गई कितनी? थर्टी सिक्स। ठीक है, अब प्रोबेबिलिटी निकाली हमने डबलेट की। डबलेट का मतलब क्या है कि दोनों डाई पर सेम नंबर आए। तो दोनों डाई पे सेम नंबर कहाँ कहाँ आ रहा है? One one, two two, three three, four four, five five and six six. तो one two three four five six. तो हम लिखेंगे probability of occurring an event is equal to favourable outcomes divide by total possible outcomes. तो फेवरेबल कितनी है, कितने डबलेट आ रहे हैं? One two three four five six आ रहे हैं। और टोटल पॉसिबल आउटकम्स कितनी है? थर्टी सिक्स। सिक्स को इससे कैंसिल कर दिया, this is your one by six answer. तो ये था क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। इसका करते हैं और पार्ट। और पार्ट क्या कहता है? Find the probability of getting a black queen when a card is drawn at random from the well shuffled pack of 52 cards. तो सबसे पहले अगर आप लोगों को याद हो 52 कार्ड्स का हम कैसे सॉल्व करते हैं, तो 52 कार्ड्स जो होते हैं उनको हम पहले डिवाइड करते हैं, वो होते हैं 26 ब्लैक होते हैं और 26 रेड होते हैं। ठीक है, अब 26 ब्लैक में जो आते हैं ये आते हैं स्पेड और इसको बोलते हैं क्लब, यानी कि 13 स्पेड होते हैं, 13 क्लब होते हैं। सिमिलरली रेड के लिए 13 होते हैं हार्ट और 13 होते हैं डायमंड। ठीक है, और इनकी नंबरिंग कैसे शुरू होती है? नंबरिंग होती है किंग क्वीन जैक। ठीक है, उसके बाद फिर ये तीन हो गए, उसके बाद फिर टेन नाइन एट सेवन से लेकर वन, वन तक जाते हैं और वन को हम लिख देते हैं एस। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पर भी किंग क्वीन जैक फिर टेन नाइन से नंबरिंग शुरू हो जाती है। यहाँ पर भी किंग क्वीन जैक फिर ten nine eight seven, king queen jack फिर टेन नाइन एट सेवन से लेकर एस तक पूरा का पूरा। ठीक है, हमें क्या फाइंड करना है? ये टोटल कार्ड्स हैं फिफ्टी टू, तो टोटल पॉसिबल आउटकम्स तो फिफ्टी टू हो गई। हमें चाहिए ब्लैक की क्वीन, तो ब्लैक की क्वीन, क्वीन ये रही और एक ये रही, दोनों ब्लैक में ही आ रही है, तो कितनी क्वींस हैं? टू क्वींस हैं। तो हम लिखेंगे probability of occurring an event is equal to number of black queens is equal divide by total number of cards. तो probability of getting a queen, black queen, 1 to 2 divide by total cards कितने हैं 52, कैंसिल करके कितना आ गया 1 by 26 is the answer. तो हमने कर लिया 14, 15, 16 का ये वाला पार्ट भी और 16 का और पार्ट भी कर लिया हमने, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर section 1 ऑफ पार्ट ए कंप्लीट हो चुका है जिसके अंदर 16 क्वेश्चंस थे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कवर, कवर करेंगे सेक्शन 2 जिसके अंदर क्या होंगे, स्टडी केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे और उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं वो हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you, that's all for this video.